अगर आप लोगों ने इस video पे क्लिक किया तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि AI ने आपको ये video यहाँ पे रिकमेंड किया, क्योंकि यूट्यूब यहाँ पे AI के एल्गोरिथम का यूज करता है ये पता लगाने के लिए कि आपको क्या पसंद है और आप तक वो चीजें सबसे पहले पहुंचाता है क्योंकि आप जिस पे क्लिक करना चाहते हैं। और ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है बताने के लिए कि आज के समय में पूरी दुनिया ऑलरेडी AI का यूज कर रही है और आप भी ना जानते हुए भी ArtificialIntelligence का ही यहाँ पे यूज कर रहे हो। सबसे पहले तो एक बात बता देना चाहता हूँ, AI एक ऐसी चीज नहीं रह गई जिसे आप सिर्फ मोबाइल फोन तक समेटते या फिर Google असिस्टेंट, सीरी, अलेक्सा इधर तक थी, इससे बहुत ज्यादा आगे निकल चुकी है और आज के समय में already day to day life के अंदर इंटीग्रेट हो चुकी है। बिना आपके जाने आप खुद AI को यूज कर रहे हो। यहां तक कि AI इतनी ज्यादा एडवांस हो चुकी होगी आने वाले समय में कि आपको पता ही नहीं लगेगा कि क्या असली है क्या नकली है। एक दो एग्जाम्पल समझाता हूं। जैसे कि आज के समय में आपको पता है कि पूरे इंडिया के अंदर Spam और स्कैम वाले जो कॉल्स होते हैं कितने ज्यादा बढ़ गए, कितने तरीके से बैंकिंग फ्रॉड्स यहां पर हो रहे हैं। लेकिन इसको रोकने के लिए भी ArtificialIntelligence का यूज किया जा रहा है। कई सारी टेलीकॉम कंपनीज AI को यूज करते हैं ये ट्रैक करने के लिए कि कौन सी कॉल स्कैम वाली कॉल हो सकती है, कौन सी Spam हो सकती है, ताकि लोगों को इन्फॉर्म किया जा सके ये पता लगाने के लिए। इवन जो बैंकिंग के जो लिंक्स आते हैं एसएमएस या व्हाट्सएप के थ्रू, ये पता लगा जा सके कि ये जो लिंक है ये पोटेंशियली फ्रॉड या कोई फिशिंग लिंक तो नहीं है, यहां तक AI का यूज हो रहा है। और बैंकिंग फ्रॉड्स को भी रोकने के लिए AI का यूज हो रहा है। यानी कि ऑब्वियसली अवेयरनेस तो बहुत ज्यादा जरूरी होती है किसी भी फ्रॉड को रोकने के लिए, लेकिन लोगों को कितनी बार बताया जाता है ओटीपी ना बताए, अपना पिन किसी के साथ शेयर ना करे, लेकिन फिर भी कई सारे लोगों के साथ रोजाना स्कैम होता है। इस चीज को रोकने के लिए यहाँ पे यूज किया जा रहा है। और तो और कहानी सिर्फ यहां तक सीमित नहीं है। हाल फिलहाल आप लोगों ने कभी भी किसी भी ऐप के अंदर जो Customer Service होती है वो यूज करी जहां पे आपको सिर्फ चैटिंग करनी होती है Customer Service एग्जीक्यूटिव से, तो आपको ये बात बता सकता हूँ आज के समय में कई सारी कंपनीज ऐसी है जो यहाँ पे Customer Service एग्जीक्यूटिव को भी AI के थ्रू रिप्लेस कर रही है और जितनी भी चैट बॉट्स होते हैं वहां पे ऑलरेडी AI आ चुकी है इधर, जिससे पहली नजर में ऐसा लगेगा कि आप जो है ना यहाँ पे किसी इंसान के साथ बात कर रहे हैं और उसका जो रिस्पॉन्स टाइम होता है ना वो भी काफी ज्यादा कम हो गया क्योंकि AI यहाँ पे बात कर रही है। और सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रहेगा, आने वाले समय में कॉल सेंटर्स के अंदर भी अगर आप कॉलिंग करेंगे ना तो आपको ऐसा लगे कि आप कैसी असली इंसान के साथ बात कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी में वो भी एक AI होगी। इस तरीके की चीजें शुरू हो चुकी है, अभी मेन स्ट्रीम में मेन स्ट्रीम भी बहुत जल्दी होंगी। तो ये भी एक चीज है जहां पे AI का यूज हो रहा है। इसके साथ ही एजुकेशन फील्ड हो गया, कई सारी अलग-अलग जगहों पे AI हो रही है। और अगर आप डिजिटल दुनिया इंस्टाग्राम यूज करते हो, यूट्यूब यूज करते हो, नेटफ्लिक्स यूज करते हो, AI के साथ यूज कर रहे हो, और तो और अगर आपने Google Search यूज किया है तो आपका जितना भी डेटा Google के पास जा रहा है ना, सबके अंदर AI बनाने के अंदर यूज हो रहा है। यहाँ तक कि Google Search से बहुत अच्छा एग्जांपल बता सकता हूँ, Google ने AI मोड को इंट्रोड्यूस किया जो अभी इंडिया में नहीं आया, यूएस के अंदर इंट्रोड्यूस किया, जहां पे अगर आपने कोई चीज सर्च करी तो आपको ना अलग अलग वेबसाइट पर जाने की जरूरत नहीं है। Google Search तुरंत AI मोड का यूज करके आपको तुरंत जो एक्यूरेट रिजल्ट होगा वो बता देगा, या जो बेस्ट पॉसिबल लिंक होगा वो आपको सबसे पहले निकाल कर दे देगा। यहाँ तक कि डीप सर्च जैसा फीचर यहाँ पे लाने वाले हैं, यानी कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन चाहिए और वो इंफॉर्मेशन अलग अलग वेबसाइट अलग जगह और आपके पास इतना टाइम नहीं, तो आप डीप सर्च का बटन दबा सकते हैं और Google का जो AI इंजन होगा वो अलग अलग वेबसाइट पे जाएगा, सबसे बेस्ट पॉसिबल इंफॉर्मेशन लेकर आएगा, उसे फैक्ट चेक करेगा, अलग अलग सोर्सेज से वेरीफाई करेगा और आपको कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपको सबसे ज्यादा अच्छा और एक्यूरेट रिजल्ट यहां पर निकाल कर देगा। इसके अलग अलग यूज केसेस हो सकते हैं, लेकिन ये भी एक अच्छी चीज है जिसे यहाँ पे AI के अंदर यूज किया जा रहा है। और AI देखा जाए तो यहाँ पे सिर्फ रुकने ही नहीं वाली, ऑलरेडी इमेज जनरेशन के अंदर तो है। आपने मिड जर्नी, डाली का यूज देखा होगा, यहाँ तक कि लास्ट ईयर ओपन AI ने सोरा निकाली थी जिसके अंदर एक आप रियलिस्टिक video बना सकते थे, लेकिन अब ये चीजें उससे भी ज्यादा आगे निकल गई हैं। अब AI इमेजेस इतनी ज्यादा रियलिस्टिक हो सकती हैं कि आप एक असली इमेज और एक नकली इमेज में फर्क ही नहीं बता सकते। इसके साथ ही आप AI का यूज करके किसी भी इमेज को video में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, यहाँ तक कि video को भी इस लेवल का बना सकते हैं कि बिल्कुल ही रियलिस्टिक हो, जैसे कि Google की Gemini में veo 3 है और जो veo 3 AI है ये भी यूट्यूब के अंदर आने वाली है, जिसके अंदर कोई भी content creator AI generated videos को यहाँ पे अपनी वीडियोस के अंदर इंटीग्रेट कर पाएगा। अब देखो सिंपल सी बात है कि veo 3, Imagen और फ्लो के साथ मिक्स करके ना इन्होंने AI का एक ऐसा कॉम्बिनेशन बना दिया कि आप एक सिंपल सी लाइन लिखनी है और उसका यूज करके आप यहाँ पे बिल्कुल ही रियलिस्टिक video बना सकते हैं। मतलब कि video इतना ज्यादा रियलिस्टिक होगा कि उसके अंदर आप जैसा चाहे वैसा बात करेगा, यहाँ तक कि बैकग्राउंड नॉइस, बैकग्राउंड साउंड कैसी होगी, यहाँ तक कि आवाज कैसी निकलेगी, उसकी पेसिंग स्लो होगी कि फास्ट होगी, इन सबको पहुंचा जा सकता है। और ये इतनी ज्यादा खतरनाक चीज है कि आने वाले समय में पूरी की पूरी फिल्म तक बनाई जा सकती है, वेब सीरीज भी बनाई जा सकती है। मतलब वेब सीरीज की स्टोरी खुद AI लिख सकता है, लेकिन अब उसको यहाँ पे किस तरीके से विजुअली यहाँ पर दिखाना है वो चीज भी यहाँ पे पॉसिबल है। और पिछले एक दो सालों में video जनरेशन के अंदर तो इतना ज्यादा काम हुआ है कि आप बता ही नहीं सकते कि यहाँ पे अब एक्चुअली में जो video देख रहे हैं वो कितना रियलिस्टिक है कितना नहीं है। इसका मिसयूज भी बहुत ज्यादा हो सकता है, लोगों के गलत वीडियोस भी फैल सकते हैं इंटरनेट पे। तो हाँ, इसको एक एनालाइज और ट्रैक करने की भी कोई चीज होनी चाहिए कि ये AI जनरेटेड है कि नहीं है। इसके साथ ही AI का यूज सिर्फ यही केस तक लिमिटेड नहीं है, इसके अलावा बहुत सारी चीजें होने वाली है। जैसे कि आने वाले फ्यूचर में, जैसे कि Google ने अपनी Gemini Live के साथ दिखाया कि Google असिस्टेंट को Gemini Live के साथ रिप्लेस करेंगे, जिसके अंदर बार बार आपको हे Google वगैरह बोलने की भी जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली उससे बात करना शुरू करें और आपको रियल टाइम में आपको रिप्लाई देना यहाँ पे शुरू कर देगा। ये बहुत ही सही चीज यहाँ पे इन्होंने इंटीग्रेट करी है। इसके साथ ही कैमरे का यूज करके दिखाना कि चारों तरफ किस तरीके की चीजें और उनको एनालाइज करना, या फिर कहीं जगह आप गए हो आपको कोई शर्ट अच्छी लगी, आपको उसका ऑनलाइन रेट चेक करना है, वो सारी चीजें सिर्फ बोलकर आप यहाँ पे कर सकते हो। और मैं तो ये भी सुना है कि आने वाले समय में अगर आपको फोटोग्राफ एडिट करनी है तो आप उसे बोल के एडिट कर पाओगे। उसको आपको बोलना है कि आपकी स्किन क्लियर कर दे, बैकग्राउंड स्पेंड कर दे, आपको इस इमेज को पोर्ट्रेट मोड में कर दे, अलग अलग बटन दबाने की भी जरूरत नहीं है, ये सिर्फ बोलकर ये सारे काम हो जाएंगे। तो ये बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल की चीजें लगती है और AI इसी यहाँ पे नेक्स्ट लेवल पे जा रही है।
और सिर्फ बात यहाँ पर नहीं होती, यहाँ पे देखा जाए तो कोडिंग एक वगैरह जो एक ऐसी चीज रहती है जहाँ पे लोग ऐप वगैरह बनाते थे, वो काम भी AI यहाँ पे कर रही है। जैसे कि Google ने कैनवास का यूज करके कोडिंग असिस्टेंट को यहाँ पे लॉन्च किया है, जिसके अंदर छोटे मोटे ऐप बनाना, वेबसाइट बनाना, गेम बनाना, ये चुटकी बजाते ही यहाँ पे कर देगा, वो भी किसी भी लैंग्वेज के अंदर। देखा जाए तो किसी भी डेवलपर या कोडर को रिप्लेस नहीं करने वाला, लेकिन ये कोडिंग असिस्टेंट जो रहते हैं ना, ये लोगों की यहाँ पे मदद करेंगे। यानी कि जहाँ पे पहले दस लोगों का काम होता था, दस लोगों का काम अब सिर्फ एक आदमी कर देगा। यहाँ तक कि अगर किसी को यहाँ पे कोई बुक लिखनी है, कोई ड्राफ्ट करना है मैसेज, तो वो आसानी से कर सकता है। ग्रामेटिकल मिस्टेक्स यहाँ से रिमूव की जा सकती हैं, उसकी टोन यहाँ पे सेट की जा सकती है, और लोगों का जो काम रहता है ना, ये और ज़्यादा आसान हो जाता है। तो हाँ यार, इससे हम एक ऐसी लेवल पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे एक यहाँ पे कंफ्यूजन आता है कि AI क्या वाकई में लोगों की जॉब यहाँ पे रिप्लेस कर देगा। वेल, AI यहाँ पे टोटली जॉब्स को खाएगा नहीं, लेकिन नई टाइप की जॉब्स यहाँ पे create कर देगा जो बिल्कुल एक डिफरेंट एनवायरनमेंट होगा। और AI एक ऐसी चीज़ है कि AI एक ऐसा टूल बन के आएगा कि जो AI का यूज करता रहेगा वो यहाँ पे लेवल अप करता रहेगा और आगे जीवन में बढ़ता रहेगा, कैरियर वाइज भी और वैसे भी। लेकिन इसी के साथ ही बात करें तो AI के क्या नेगेटिव साइड हो सकते हैं। AI का एक इंपॉर्टेंट नेगेटिव साइड है कि AI बहुत ही ज़्यादा हेल्यूसिनेट करता है। चाहे मैं ChatGPT की बात करूँ, उसमें आप कुछ भी आप ऐसा प्रॉम्प्ट डालें तो आपको मनगढ़ंत कई सारी चीज़ें यहाँ पे बता देता है। ये चीज़ मैंने बाकियों के साथ भी देखी है, लेकिन ये बात मैं आपको बता सकता हूँ कि AI सिर्फ यहाँ तक रुकने नहीं वाला। यहाँ पे हेल्यूसिनेशन रोकने के लिए ऑलरेडी फैक्ट चेक जैसी चीज़ आ चुकी है Google के Gemini में आदि, जहाँ पे आप फैक्ट चेक कर सकते हैं कि एग्जैक्टली में जो पैराग्राफ, जो इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है AI ने, वो कितनी ज़्यादा फैक्चुअली करेक्ट है और नहीं है। तो ये टाइप के फीचर आ रहे हैं। इसके साथ ही अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करना, अलग-अलग ईमेल्स को स्कैन करना, ईमेल के ड्राफ्ट में हेल्प करना, इन सब के अंदर AI तो आ चुका है। लेकिन इसके अलावा एक और नेक्स्ट लेवल मैंने रिसेंटली यूज किया AI पीसी के अंदर, जहां पे मैंने एक AI लैपटॉप को टेस्ट कर रहा था, तो उससे ये पता चला कि कई सारी चीजें कर सकते हो, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट पेंट के अंदर जैसे आप पेंटिंग यहाँ पर बना रहे हो तो वैसा उसका रियल वर्ल्ड में जो इमेज रहेगी वो कैसी लगेगी। एक लाइन देके आप इस इमेज को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, इमेज को एडिट कर सकते हो, इमेज create कर सकते हो। और सिर्फ इमेज क्रिएशन तक बात नहीं है, आप यहाँ पे किसी भी यूट्यूब के video को देख रहे हो, उसके इंग्लिश के सबटाइटल्स चाहिए तो आप AI से रियल टाइम में अपने ही लैपटॉप के अंदर create कर पाओगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप लोगों को उस video को रियल टाइम में ट्रांसलेट करना है किसी दूसरी लैंग्वेज में या अपनी खुद की लैंग्वेज में, आप सबटाइटल नहीं पढ़ना चाहते तो भी आप ये काम कर सकते हो। और इसके लिए थर्ड पार्टी सर्वर की भी जरूरत नहीं है, ये आपके लैपटॉप के अंदर ये काम हो पाएगा। वेल, जो नए AI PC आ रहे Intel, AMD, Qualcomm, Snapdragon के विंडोज को पायलट प्लस के साथ ये चीज भी यहाँ पे पॉसिबल है। और देखा जाए तो यार ये कुछ बहुत ही ज्यादा बेसिक चीजें हैं। हाल फिलहाल AI का जो यूज केस है ना वो बिल्कुल ही लिमिट से ज्यादा बहुत ज्यादा आगे बढ़ रहा है। हालांकि अभी भी एक छोटी सा इशू यहाँ पे बन के बैठा हो लोगों की डेटा प्राइवेसी को लेके, क्योंकि अभी बताऊं प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये कि आज भी जो ज्यादातर जो AI का जो काम होता है ना वो सर्वर साइड पे होता है। सर्वर साइड में बहुत ज्यादा डेटा आपका जाता है कलेक्ट। आप मान के रखिए कि सर्वर साइड पे AI अगर रन करनी है ना तो उसमें बिजली बहुत ज्यादा लगेगी, एनवीडिया के जीपीयूज बहुत ज्यादा लगेंगे और बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशनल काम होने वाला है, यानी कि सर्वर को मैनेज करना महंगा है।
अब आप खुद सोच के देखिए कि इतना महंगा अगर AI बनाना पड़ रहा है तो आपको वो AI यहाँ पे फ्री में क्यों दी जा रही है, कभी इसके बारे में सोचा है? देखो, अगर AI यहाँ पे अगर आपको कोई भी फ्री में प्रोवाइड कर रहा है ना, तो उसका सिंपल सा रीजन है कि आप उसके लिए डेटा माइनिंग का टूल हो। वो चाहता है कि आप आओ, चाहे मैं ओपन AI की ChatGPT बात करूं, Apple ने अगर Apple इंटेलिजेंस निकाली है फिर भी वो ओपन AI की ChatGPT की बात कर रहा है, क्योंकि वो चाहते हैं कि ChatGPT का ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूज़ करें, वो वहाँ से डेटा कलेक्ट करें और उस डेटा का यूज़ करके अपनी AI को बेटर बनाएं। और हाँ, जो अब उनके प्रीमियम चीज़ें रहती है उसके लिए वो डेफिनेटली चार्ज कर रहे हैं और काफ़ी एक्सपेंसिव चार्ज कर रहे हैं। तो डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे फ्री में किस तरीके से यूज़ करना चाहते हो, क्योंकि इन द एंड इंटरनेट पे कोई चीज़ फ्री नहीं होती। इंटरनेट पे अगर कोई चीज़ फ्री है तो आप उसके प्रोडक्ट हो। इसीलिए मेरे को जो ऑन डिवाइस AI वाली चीज़ें रहती है वो ज़्यादा अच्छी लगती है। कम से कम प्रोसेसर का यूज़ करके आपके डिवाइस के अंदर AI आ रही है। हालांकि कुछ चीज़ें इंटरनेट से वो डाउनलोड करेगा, लेकिन बिना इंटरनेट कनेक्शन के भी आप यहाँ पे कुछ बेसिक फंक्शनलिटी अगर AI की यूज़ कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी चीज़ है। हालांकि डेटा प्राइवेसी AI के अंदर एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसके ऊपर अभी भी यहाँ पे लगाम लगाने की ज़रूरत है। लेकिन सच बात बताऊँ क्या है, आज के समय में ArtificialIntelligence बहुत ज़्यादा तेज़ी से इन्वॉल्व हो रही है और मार्केट के अंदर आपको अलग-अलग AI के नए-नए टूल्स देखने को मिल रहे हैं। ओपन AI की ChatGPT हो गई, Gemini की AI हो गई, वो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है। चाइना ने डीप सीक यहाँ पर बनाई थी, इसके साथ ही मेटा की मेटा AI या लामा AI कहते हैं वो आ गई है। इसके अलावा बाकी ज़्यादातर जितनी भी AI होती है ना, वो यहाँ पे कहीं ना कहीं रैपर है, जहां पर ओपन AI की कोई एपीआई ले ली, Gemini की एपीआई वगैरह लेके उसी को ही चेंजेस वगैरह करके अपना यहाँ पे प्रोडक्ट निकाल दिया। हालांकि इंडिया में बात करें तो खुद की भी इंडिजिनस AI पे काम हो रहा है। एक सर्वम AI है जिसको यहाँ पे बनाया जा रहा है ये देखने के लिए कि इंडिया के इंडिजिनस AI यहाँ की लोकल लैंग्वेज के साथ, लोकल इंफॉर्मेशन के साथ किस तरीके से बिहेव करती है। लेकिन फिर भी ग्लोबल लेवल पे टक्कर लेने में अभी भी हम यहाँ पे उसमें थोड़ा सा यहाँ पे पीछे। देखते हैं यहाँ पे आने वाला फ्यूचर क्या रहता है। AI की दुनिया बहुत तेजी से यहाँ पे बदल रही है और सच बात बताऊं, आप ना जाने या अनजाने में AI का यूज कर रहे हो और आने वाले समय में और भी ज्यादा यहाँ पे यूज करते रहोगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। यही मैजिक है असलियत में AI का। तो खैर, आप लोगों से एक सवाल है, आप लोग अभी तक कितनी AI को यहाँ पे यूज कर रहे थे? क्या आप लोगों को इसके बारे में पता है कि नहीं पता? जरूर से अपनी बात जो रहती है नीचे कमेंट बताना ना भूलना। video अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर सकते हो। तो थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video के अंदर। Good bye.